Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class 12 exercise 3C का Part 3, जिसमें हम लोग आज पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 8 से। उससे पहले एक आपको जानकारी दे देते हैं कि class 12 का न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है शाम को 7 बजे, जिसमें आपको प्रॉपर वीडियो प्राप्त होती है। तो उसको ज्वाइन करने के लिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं, जिससे आपको ग्रुप में ज्वाइन किया जा सके। और अगर आप प्लेलिस्ट पे जाना चाहते हैं तो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से जाकर आप सारे वीडियो देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 से। क्वेश्चन नंबर 8, माइनस एक दो तीन पाँच सात नौ, और आव्यूह बी दे रखा है हमको माइनस चार एक माइनस पाँच एक दो जीरो एक तीन एक। और इसके पहले पार्ट पर हम देखते हैं क्या कह रहा है। पहले पार्ट में कह रहा है कि a प्लस बी का होल डैश बराबर A dash plus B dash. तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, ए डैश निकाल लेते हैं। पंक्ति को उठाकर स्तंभ में डालेंगे, माइनस एक दो तीन पाँच सात नौ माइनस दो एक एक। बी डैश की बात करते हैं, माइनस चार एक माइनस पाँच एक दो जीरो एक तीन एक। ये हम लोगों ने यहाँ पर लिख लिया है। अब देखिए एल एच एस उठाते हैं और देखते हैं क्या कह रहा है।
आव्यूह ए दे रखा है माइनस एक दो तीन पाँच सात नौ माइनस दो एक एक प्लस आव्यूह बी दे रखा है माइनस चार एक माइनस पाँच एक दो जीरो एक तीन एक, ये होल डैश हो गया। अब देखिए इन दोनों को जोड़ देते हैं तो माइनस एक माइनस चार माइनस पाँच दो एक तीन माइनस दो पाँच एक छः सात दो नौ नौ जीरो नौ माइनस दो और एक माइनस एक एक तीन चार एक एक दो। अब देखिए डैश हटाकर उसको स्तंभ में व्यवस्थित कर देंगे पंक्ति को, माइनस पाँच तीन माइनस दो छः नौ नौ माइनस एक चार दो, ये हमारा पास आ गया एल एच एस। अब आर एच एस देख लेते हैं। यहाँ पर R H S, R H S में ए डैश, ए डैश का मान है माइनस एक पाँच माइनस दो दो सात एक तीन नौ एक। बी डैश का मान है माइनस चार एक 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 दो तीन माइनस पाँच जीरो एक। अब ए डैश बी डैश लिख दिया है, इनको जोड़ देंगे तो माइनस पाँच पाँच एक छः माइनस एक दो एक तीन सात दो नौ तीन एक चार माइनस दो नौ जीरो नौ एक एक दो, ये आ गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस आव्यूह में जो वैल्यू लिखी है और इस आव्यूह में जो वैल्यू लिखी है वो दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के बराबर हैं।
तो लिखेंगे अतः एल एच एस बराबर आर एच एस। तो इस तरीके से हम लोग इस क्वेश्चन को लगा सकते हैं। इसका सेकंड पार्ट भी दिया रखा है, लेकिन ये प्लस में था वो माइनस में है, तो वो आप अपने आप लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सेकंड पार्ट इसका जो है वो आपका एच डब्ल्यू रहेगा, ठीक है। अब देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर नौ पर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या कह रहा है, ए डैश बराबर दो चार एक दो, बी बराबर दो एक एक चार। ए डैश और बी हमने यहाँ पर लिख लिया है। तो हमें मान का का ज्ञात करना, हमको मान ज्ञात करना है ए प्लस टू बी का होल डैश, इसका मान हमको यहाँ पर ज्ञात करना है। तो वो कैसे ज्ञात करेंगे देख लीजिए। सबसे पहले हमको यहाँ पर दिख रहा है कि हमको ए चाहिए और टू बी चाहिए, तो हमको ए डैश मालूम है, हम ए निकाल लेंगे। कैसे, पंक्ति को उठा के स्तंभ में डाल दीजिए, दो चार एक दो, बी दे रखा है और बी की जगह पर हमको क्या चाहिए, टू बी चाहिए। तो टू बी के लिए टू के अंदर गुणा कर दो, दो दूना चार, दो एक कम दो, दो एक कम दो, दो चक्कू आठ, ये टू बी आ गया। ए प्लस टू बी का होल डैश, तो लिखेंगे ए प्लस टू बी का होल डैश। तो ए का मान कितना है, दो एक चार दो, टू बी का मान कितना है, चार दो दो आठ।
ये वैल्यू लिख दी और ये होल डैश लगा था, होल डैश लगा दिया। तो दोनों को जोड़ना है, दो चार छः, एक दो तीन, चार दो छः, आठ दो दस, डैश लगा था, डैश लगा दिया। फाइनल पंक्ति को स्तंभ में डाल देंगे, छः तीन और छः दस, ये आ गया हमारा आंसर। इस तरीके से इसको लगा सकते हैं हम लोग। उम्मीद करते हैं कि बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ दे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर दस पर आप इंपॉर्टेंट लिख सकते हैं। क्या कह रहा है, आव्यूह ए एक दो जीरो तीन माइनस एक चार, ए ए डैश तथा ए डैश ए ज्ञात करना है। तो हमको ए मालूम है, तुरंत हम क्या निकाल लेते हैं, ए डैश निकालेंगे। ए डैश कैसे निकलेगा, पंक्ति को स्तंभ में डाल देंगे। पंक्ति को स्तंभ में अर्थात एक दो जीरो तीन माइनस एक चार, ये आ गया हमारे पास क्या, ए डैश। अब हमको क्या करना है, ए ए डैश ज्ञात करना है। तो लिखेंगे ए ए डैश एक दो जीरो तीन माइनस एक चार, और ए डैश का मान कितना है, एक तीन दो माइनस एक जीरो और चार। तो यहाँ पर देखिए हम पहले पंक्ति को उठाएंगे और पहले स्तंभ में लगा देंगे। तो एक इक्कम एक, दो दूनी चार, पाँच बन जाएगा। फिर इसी को स्तंभ में लगा देंगे, दूसरे वाले स्तंभ में। तो एक या तीन, दो एक कम दो माइनस दो, तीन और माइनस दो एक होता है, तो ये एक हो गया।
अब हम दूसरी पंक्ति को उठाएंगे और पहले स्तंभ में लगाएंगे। तीन माइनस दो और जीरो, तो एक आ गया। अब दूसरे स्तंभ में लगाएंगे, तीन तिया नौ और माइनस एक एक, नौ एक दस, चार चौको सोलह, दस सोलह छब्बीस, तो ए ए डैश हमारे पास आ चुका है, पाँच एक एक छब्बीस। क्लियर है? अब वो हमसे कह रहा है कि केवल ए ए डैश नहीं, ए डैश ए भी निकालिए। ए डैश ए, तो यहाँ पर लिख देते हैं एक दो जीरो तीन माइनस एक चार, ये ए डैश हो गया। और ए हमारे पास क्या है, एक दो जीरो तीन माइनस एक और चार। अब देखिए इनकी गुणा करानी है, तो आप जानते हैं कि गुणा कैसे करानी है। सबसे पहले पहली पंक्ति उठाएंगे और पहले स्तंभ से लगाएंगे, तो एक इक्कम एक, तीन तिया नौ, नौ एक दस। क्या हो रहा है डिस्टर्बेंस? ओ एक सेकेंड, थोड़ा सा वेट करिएगा प्लीज़, थोड़ा सा वेट करिएगा, थोड़ा सा लॉक नहीं करिए स्क्रीन, इसकी वजह से स्क्रीन भाग रही है। चलिए अब देखिए, अब इसी को इस स्तंभ में डालेंगे तो एक दूना दो, तीन एक माइनस तीन, दो और माइनस तीन माइनस एक होता है। इसी पंक्ति को तीसरे स्तंभ में डालेंगे, जीरो तीन चक्कू बारह, इस पंक्ति को उठाएंगे और इस स्तंभ में डालेंगे तो दो एकम दो और तीन एकम माइनस तीन, तो माइनस एक आ जाएगा। इस पंक्ति को इस स्तंभ में डालेंगे, दो दूनी चार और माइनस एक एक, चार एक पाँच। इस स्तंभ में डालेंगे जीरो माइनस चार। अब तीसरी पंक्ति उठाएंगे, पहले स्तंभ में डालेंगे जीरो चार तिया बारह। इस स्तंभ में डालेंगे जीरो माइनस चार और जीरो चार चौकू सोलह। तो यहाँ पर ये हमारे पास आ चुका है ए डैश ए। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। आज की क्लास में हम लोग इतना ही रखने वाले हैं, बाकी पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। और अगर मेरे व्लॉग चैनल से आप जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां से जाकर आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching.